नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है शिक्षक भर्ती के प्लेटफॉर्म टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार jaiswal coaching center पर पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। बात करेंगे साथियों गणित शिक्षा, गणित की बात करेंगे, आपके कंसेप्ट की क्लास की बात करेंगे। आज जो है गणित प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं और पंद्रह बेहतरीन लाजवाब क्वेश्चंस लेकर आए हैं और यह गणित का प्रैक्टिस सेट नंबर टू है। साथियों गणित में सिलेक्शन पाना है, गणित में अट्ठाईस से या तीस में से अट्ठाईस नंबर या पच्चीस प्लस का स्कोर प्राप्त करना है तो ये प्रैक्टिस सेट बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए देर ना करते हुए हम प्रैक्टिस सेट को शुरू करते हैं। और इसके पहले जो है ऑल सब्जेक्ट के प्रैक्टिस पेपर की लिंक बना दी गई है, जिसका लिंक आपको आई बटन पर मिल, मिल जाएगा। सभी प्रैक्टिस set free of cost है, क्योंकि यह राष्ट्रहित में टीटी फैमिली है, शिक्षकों का परिवार है, आपका परिवार है। तो साथियों तैयार हो जाइए, कमर कस लीजिए, रफ पेन उठा लीजिए, सॉल्व करना शुरू कर दीजिए। पहला प्रश्न स्क्रीन पर है, संख्या एक से चालीस तक की विषम संख्याओं का योग क्या होगा। चलिए सॉल्व करते हैं। दो लाइन के आंसर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए सबसे बढ़िया ये होता है कि एन नंबर पे यहाँ पे दिया गया है कि विषम संख्याओं का योग, इसके लिए फार्मूला क्या होता है, एन बाई टू का होल स्क्वायर होता है। तो हमें क्या करना है, एन यहाँ पे क्या दिया गया है, एक से चालीस तक की विषम संख्याओं का, तो चालीस बटे दो का होल स्क्वायर कर दीजिए। चालीस का वर्ग करेंगे कितना आ जाएगा, सोलह सौ आ जाएगा। दो का करेंगे चार आ जाएगा। सोलह सौ बटे चार यानी चार एक कम चार, चार चौक सोलह, फोर हंड्रेड, अर्थात एक से चालीस तक की विषम संख्याओं का योग फोर हंड्रेड, अर्थात फोर ऑप्शन सही हो जाएगा। आई होप सभी प्यारे में समझ गए होंगे। अब बात करते हैं सेकंड प्रश्न की, दूसरे प्रश्न की। साथियों ट्रिपल नाइन तथा तीन हजार के बीच चार अंकों वाली कितनी संख्या होंगी, फटाफट कमेंट करिएगा। यह प्रैक्टिस सेट है आपका, प्रैक्टिस पेपर है आपका, सभी कमेंट करें, जिससे हम पंद्रह प्रश्न लेकर बेहतरीन बे-, बेमिसाल प्रश्न लेकर आए हैं, जो सिलेक्शन के लिए एक सौ एक परसेंट जो है आपके लिए पक्का कर देंगे। तो ट्रिपल नाइन और तीन हज़ार के बीच चार अंकों वाली कितनी संख्याएं होंगी, इसके लिए एक ही फार्मूला होता है। वह फार्मूला क्या है, बराबर लिखिए और कोष्टक के अंदर हमें क्या लिखना है, तीन हज़ार। तीन हज़ार माइनस तीन अंकों वाली संख्याएं, तो तीन अंकों वाली संख्या क्या हो जाएगी, ट्रिपल नाइन। कोष्टक बंद कर दीजिए और माइनस वन कर दीजिए, अर्थात तीन हजार में म-, ट्रिपल नाइन को माइनस करेंगे और बाद में माइनस एक कर देंगे। तो तीन हज़ार में जब ट्रिपल नाइन को हम माइनस करेंगे, ठीक है, तीन हज़ार माइनस जब ट्रिपल नाइन करेंगे, तो यहाँ पे अधिक संख्या लिख गई है, आपके लिए गलत फहमियाँ ना हो, ठीक है, क्योंकि गलत फहमियाँ भी हो जाती हैं अक्सर। इसमें माइनस करेंगे तो हमारी वैल्यू क्या आएगी, दो हज़ार एक, इसमें भी एक माइनस करना अभी, तो टोटल हमारी वैल्यू क्या हो जाएगी, दो हज़ार।
यानी कि सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ट्रिपल नाइन और तीन हज़ार के बीच चार अंकों वाली कितनी संख्या होगी? दो हज़ार। कैसे क्या करना है, जो तीन हज़ार के बीच रहा तो अंतिम संख्या लिख लीजिए। तीन हज़ार के बीच चार अंकों वाली संख्याएं में क्या करना है, तीन हज़ार अंतिम संख्या लिखिए जो हो, फिर माइनस पहली संख्या कर देना है, फिर माइनस एक कर देना है। ये हो जाएगी तीन अंकों के लिए, ठीक है। तीन अंक जो आपके दिए गए हैं, चार अंकों वाली कितनी संख्या होगी, तो चार अंकों वाली के लिए अंतिम संख्या माइनस तीन या तीन अंकों वाली संख्या और माइनस एक कर देना है, ठीक है। आई होप समझ गए होंगे। नहीं समझ पाए हैं तो ये आपका लिखा हुआ है, वीडियो पॉज करें, आसानी से रीड करें, सिलेक्शन पाए बेहतरीन प्रिपरेशन के साथ अपने सपने को साकार करें, अपने माता-पिता के सपने को साकार करें, शिक्षक बने, इस देश का निर्माण करें, नए दिशा को ले जाइए, इस भारत देश को विश्व गुरु आप ही लोग बना सकते हैं। फिर से दोबारा चलिए तीसरे प्रश्न की बात करेंगे। यदि किसी संख्या का तीन चौथाई सत्ताईस हो तो इसका सात भाग लगभग कितना होगा? मेरे प्यारे प्यारे के भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी, शिक्षक बंधु, जिनका सपना है गवर्नमेंट टीचर बनना, सभी कमेंट कीजिएगा। तो यदि किसी संख्या का तीन चौथाई सत्ताईस है तो उसका सात भाग लगभग कितना होगा? सिर्फ तीन लाइन का आंसर है, सिर्फ तीन लाइन का। करना क्या है, माना अभीष्ट संख्या वह x है, तब प्रश्नानुसार x का तीन चौथाई क्या हो जाएगा, x का तीन चौथाई बराबर क्या दिया गया है, सत्ताईस दिया गया है। अर्थात x इंटू एक्स का तीन चौथाई मतलब x गुणे तीन बटे चार बराबर सत्ताईस कर दिया जाएगा, चार यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो थ्री एक्स बराबर क्या आ जाएगा, थ्री एक्स बराबर सत्ताईस गुणे चार हो जाएगा। तो x बराबर क्या आ जाएगा, सत्ताईस गुणे चार बटे तीन कर देंगे यहाँ पे पक्षांतर करके, तो तीन एकम तीन, तीन नवा सत्ताईस, नौ चौको छत्तीस आ जाएगा, ठीक है। क्या आ जाएगा, यहाँ पे ध्यान दीजिए, x की वैल्यू हमारी कितनी आ गई साथियों, 36 आ गई। और यह कह रहा है इसका सात भाग लगभग कितना होगा, तो मेरे प्यारे मित्रों x बराबर छत्तीस अर्थात x का सात भाग अर्थात छत्तीस बटे सात कर दिया जाएगा। और छत्तीस बटे सात मतलब सात पना पैंतीस होता है, होता है कि नहीं होता है, सभी लोग बताइए। तो लगभग यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि लगभग आपके प्रश्न पर दिया गया है लगभग, तो लगभग पाँच आ जाएगा, अर्थात पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। आई होप सभी प्यारे मित्र अच्छे तरीके से समझ लिया होगा इस प्रश्न को। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। फोर्थ प्रश्न जो आप लोगों की स्क्रीन पर आ चुका है साथियों, दिया गया चालीस, अड़तालीस तथा पैंतालीस का लाशा क्या होगा। मेरे सभी प्यारे मित्र शिक्षक बंधु सभी ध्यानपूर्वक समझिएगा।
बहुत ही आसान है। चालीस का गुणनखंड कर लीजिए, कितना होता है, दो की घाते तीन आएगा गुणे पाँच आएगा, पाँच की घाते एक कर दीजिएगा। इसके बाद अड़तालीस का गुणनखंड निकाल लीजिए। देखिए रफ में गुणनखंड निकालिए आप, डायरेक्टली मेरी कॉपी मत कीजिए, क्योंकि आपको एग्जाम में अदर संख्या दी जाएगी और वहाँ पर आपको निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो अड़तालीस का निकालेंगे, टू की पावर फोर इंटू थ्री की पावर वन आ जाएगा। इसके बाद बचता है पैंतालीस, पैंतालीस का जब गुणनखंड करेंगे तो इसका आएगा थ्री की पावर टू इंटू फाइव की पावर वन। अब इसका कह रहा है लासा पूछ रहा है, एलसीएम पूछ रहा है, तो इसका एलसीएम क्या आएगा, जो अधिकतम हमारी संख्या आएगी दो घाते चार आ जाएगी गुणे, फिर हमारा देखिए तीन दिया गया है, तीन एक ही बार दिया गया है कि दो बार, दो बार दिया गया है तो तीन हम दो बार लिख लेंगे। फिर इसके बाद दिया गया पाँच, पाँच कितने बार, एक बार, तो पाँच एक बार कर लेंगे, अर्थात दो की घाते चार, तीन की घाते दो और पाँच की घाते एक। तो कौन कौन सी संख्या ले लेंगे, यहाँ पे ध्यानपूर्वक देखिए, एक दो की घाते चार वाली, एक तीन की घाते दो, एक पाँच की घाते एक ले लीजिए। ये तीनों संख्याओं का आपस में गुणा कर दीजिए, आपका एलसीएम निकल आएगा। कैसे गुणा करेंगे ये भी आपका प्रश्न बन रहा है, चलिए गुणा कर लेते हैं। देखिए दो की घाते चार गुणे तीन की घाते दो गुणे पाँच की घाते एक बराबर लासा निकल आएगा। तो दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह आ जाएगा, तीन त्रिकाई नौ आ जाएगा और पाँच आ जाएगा। ठीक है, आई होप समझ गए होंगे आपने। ठीक है, तो पैंतालीस गुणा सोलह कर दीजिए आप, पैंतालीस गुणा सोलह कर दीजिए, सोलह पंचे अस्सी, हासिल जीरो, सोलह चौको चौंसठ। क्या मैं सही कह रहा हूं? सभी कमेंट करेंगे। सोलह पंचे अस्सी के यहाँ पे जीरो लिखेंगे, ठीक है, यहाँ पे शून्य आएगा, हासिल आठ आएगी, सोलह चौको चौंसठ, चौंसठ आठ बहत्तर, अर्थात सात सौ बीस, अर्थात सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। अभी भी नहीं समझ पाए हैं तो ये लिखा हुआ है, उतार लीजिए भैया, समझ लीजिए, यही मौका है तैयारी करने का, सिलेक्शन पाने का बेहतरीन मौका है अपने सपने को साकार करने का, क्योंकि सिलेक्शन के पहले जो तैयारी करेगा भैया, कहते हैं ना घी में रोटी डुबो के खाने का अक्सर है, क्या होता है, चारों कहते हैं ना कि उसके तो बस पांचों उंगलियां घी में हैं, तो आपकी भी पांचों उंगलियां घी में होंगी, बस ये पांचों उंगलियों को चला के रफ पेन में इस क्वेश्चन को सॉल्व करके ही हो सकती हैं। तो प्यारे मेरे शिक्षक बंधुओं, भाई बहन शिक्षक बंधु गृहिणी, प्यार से अच्छे तरीके से समझिए और क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। बात करेंगे अगले प्रश्न की कि चार अंक की सबसे बड़ी या चार अंक की सबसे बड़ी वह संख्या जो पंद्रह, अठारह, चौबीस व तीस में से प्रत्येक से पूर्णतया विभाजित होगी। ध्यानपूर्वक समझिएगा प्रश्न को। देखिए क्या दिया गया है, पंद्रह, अठारह, चौबीस, तीस में से, तो इनका क्या निकाल लेंगे, पंद्रह, अठारह, चौबीस, तीस का लासा निकाल लीजिए। ठीक है, सभी जैसे हमने पिछले क्वेश्चन का लासा निकाला है उसी प्रकार, या इकट्ठा करके भी निकाल सकते हैं, एक साथ लिख के काटते जाइए। ठीक है, तो इसका लासा हमारा जाएगा तीन सौ साठ।
तथा पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या हमारी क्या होती? वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, अर्थात टेन थाउजेंड। ठीक है, तो तीन सौ साठ से हमें क्या करना है, टेन थाउजेंड का भाग दे देना है, विभाजित कर। ठीक है, जब आप लोग टेन थाउजेंड को, ठीक है, तीन सौ साठ से विभाजित करेंगे तो इसमें देखिए शेषफल आपका दो सौ अस्सी आएगा। सभी लोग भाग दीजिए, शेषफल दो सौ अस्सी आएगा। ठीक है, जब शेषफल दो सौ अस्सी आ रहा है मतलब हमें ये आपका जो एक हज़ार है, सॉरी दस हज़ार आएगा, ठीक है ना, चार अंकों वाली जो हमारी संख्या है यहाँ पे, क्योंकि पाँच अंक है ना, पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या हमारी दस हज़ार होगी। तो दस हज़ार में हम क्या करेंगे, दो सौ अस्सी को माइनस कर लेंगे। जब दो सौ अस्सी को माइनस करेंगे संतानवे बीस हमारा आंसर आएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्या करना है, चार अंक की सबसे बड़ी वह संख्या जो पंद्रह अठारह चौबीस तीस में से प्रत्येक से पूर्णतः विभाजित हो जाए, इन सभी का एलसीएम निकाल लीजिए। एलसीएम आपका क्या आ जाएगा, तीन सौ साठ आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद क्या करना है, पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या निकालना है, सॉरी पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होती है, दस हज़ार होती है। दस हज़ार में फिर हमारा जो शेषफल बचता है भाग देने पर तीन सौ साठ का इसमें भाग देंगे, फिर शेष बच-, बचेगा दो सौ अस्सी, जो दो सौ अस्सी शेषफल बचता है वही दस हज़ार में दो सौ अस्सी को माइनस कर देंगे, वही हमारी संख्या आ जाएगी, वह आ जाएगी संतानवे बीस। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। नहीं समझ पाए हैं तो स्क्रीन पर लिखा हुआ है, आसानी से पढ़िए, आराम से पढ़िए, तैयारी बेहतरीन कीजिए, सिलेक्शन पाइए। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। पंद्रह प्रश्नों की यह आपके मैराथन क्लास चल रही है, सिलेक्शन वाली क्लास चल रही है। आइए अगले प्रश्न को सॉल्व करते हैं। एक बटे तीन, दो, दो बटे नौ, पाँच बटे छः तथा चार बटे सत्ताईस का लासा क्या होगा। अगर भिन्न में संख्या दी गई हो, बटे में संख्या दी गई हो तो उसके लासे का एक ही फार्मूला होता है। वह फार्मूला क्या होता है कि ऊपर वाली संख्या का लासा निकालिए, अर्थात एक बटे तीन दिया है, जैसे दो बटे नौ दिया है, पाँच बटे छः दिया है और चार बटे सत्ताईस दिया है। तो ऊपर वाली संख्या क्या निकाल लीजिए, लासा निकालिए। जो संख्या पूछा जाता है उसी को ऊपर वाला लासा निकालने के लिए पूछा तो ऊपर वाली संख्या का लासा निकालिए, नीचे वाली संख्या का मासा निकाल लीजिए। सभी निकालिए ध्यानपूर्वक समझिए और लासा निकालिए। ठीक है, तो ऊपर वाली संख्या का जो हमारा लासा निकल के आएगा, ध्यानपूर्वक लिखिए, वो आएगा ट्वेंटी, पाँच चौको बीस, ट्वेंटी आ जाएगा। और नीचे वाली क्या आ जाएगा, जो चारों संख्याएँ कटें, जो चारों संख्याएँ कटें वह एक संख्या हमारी तीन है, तीन एक कम तीन, तीन इकाई नौ, तीन दूनी छः, तीन नौ सत्ताईस कट रहा है ना, तो हमारी इसका क्या हो गया, एच सी एफ मासा तीन आएगा, अर्थात बीस बटे तीन, अर्थात यहाँ पे तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। नहीं समझ में आया साथियों, ये लिखा हुआ है, लिख के भी तो समझ लीजिए, सिलेक्शन पाइए। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। बयालीस दशमलव सात दो पाँच सात चार हेक्टोमीटर को सेंटीमीटर में बदलिए। सभी यहाँ पे ध्यान, प्रत्येक प्रश्न आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है, एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग है।
ठीक है, तो चलिए मैं एक इस प्रश्न को समझा देता हूं आपको, यहां पर समझाता हूं। देखिए एक हेक्टोमीटर बराबर सौ मीटर होता है, समझते हैं आप लोग ना, एक हेक्टोमीटर बराबर सौ मीटर। तो इतने में क्या करेंगे, हेक्टोमीटर दिया गया है, ठीक है, एक हेक्टोमीटर की वैल्यू सौ मीटर है, तो इसमें सौ का गुणा कर देंगे तो हमारा मीटर में मान आएगा। जब हमने इसको सौ में गुणा किया तो हमारा क्या आ गया, बयालीस बहत्तर पाँच सौ चौहत्तर मीटर में वैल्यू आ गई। जब हमारी वैल्यू मीटर में आ गई तो एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर होता है, ठीक है, तो जब हमें इसमें सौ का गुणा कर देंगे तो हमारी वैल्यू सेंटीमीटर में आ जाएगी, ठीक है। हमारी वैल्यू मीटर कितनी है, बयालीस बहत्तर दशमलव पाँच सौ चौहत्तर, इसमें सौ का गुणा करना तो हमने सेंटीमीटर में वैल्यू आ गई, और सेंटीमीटर हमारी वैल्यू क्या आ गई, बयालीस बहत्तर संतावन दशमलव चार, ठीक है, तो बयालीस बहत्तर संतावन दशमलव चार बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो हेक्टोमीटर से सेंटीमीटर में डायरेक्टली नहीं चेंज कर सकते, पहले हेक्टोमीटर को आपको क्या करना है, मीटर में बदलना है। एक हेक्टोमीटर बराबर कितना होता है, सौ मीटर, ठीक है, ये लिख लीजिए, काम आएगा आपको। और एक मीटर बराबर क्या होता है, सौ सेंटीमीटर। तो ये गुजरने के बाद फिर हमारा ये सेंटीमीटर, हेक्टो से सेंटीमीटर आता है। तो एक हेक्टो बराबर कितना होता है, सभी ध्यानपूर्वक समझ लीजिएगा, हंड्रेड मीटर होता है, ठीक है, ये इतना समझ लीजिए, बाकी तो इतना तो पता होगा कि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है, ठीक है, केवल एक हेक्टोमीटर बराबर सौ मीटर, ये आपको ध्यान देना है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सही नहीं दिया गया है। देखिए ध्यानपूर्वक क्यों नहीं दिया गया है। देखिए एक सेंटीमीटर बराबर जीरो दशमलव जीरो एक मीटर, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि आप एक बटे हंड्रेड को क्या लिख सकते हैं, जीरो दशमलव जीरो एक ही लिख सकते हैं, तो ये बिल्कुल सही दिया गया है। एक दशमलव पाँच सात किलोग्राम बराबर पंद्रह सौ पंद्रह सौ सत्तर ग्राम, ठीक है भैया, सभी लोग जानते हैं एक के जी में कितने किलोग्राम होते हैं, एक हज़ार किलोग्राम होते हैं, ठीक है, तो एक हज़ार ये हो गया, पाँच सौ सत्तर ये, तो पंद्रह सौ सत्तर ग्राम बिल्कुल सही दिया गया है। बात करेंगे तीसरे ऑप्शन की, एक दशमलव दो किलोग्राम बराबर बारह सौ मीटर दे दिया गया, ठीक है, तो ये भी बिल्कुल सही बात है, ठीक है। चलिए यहाँ पे मीटर दिया गया है, बिल्कुल सही दिया गया है, लेकिन चौथा ऑप्शन देखिए, दो इंच बराबर दस सेंटीमीटर। देखिए आप जानते हैं, आप क्या जानते हैं, एक इंच की वैल्यू कितनी होती है, सभी कमेंट कीजिएगा। एक इंच की वैल्यू दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर होती है, तो दो इंच की वैल्यू कितनी हो जाएगी भैया, दो दशमलव पाँच में दो का गुणा कीजिए, आएगा पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए, लेकिन प्रश्न कह रहा दस, तो हमारा चौथा ऑप्शन सही नहीं दिया गया। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। आठ घंटों में सेकंडों की संख्या निम्नलिखित में से किसकी मिनटों की संख्या के बराबर होगी। बहुत ही अच्छा प्रश्न दिया गया है, आइए समझ लेते हैं और क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। देखिए आठ घंटों में सेकंडों की संख्या अर्थात आठ गुणे साठ, गुणे साठ, क्योंकि आठ घंटा है तो पहले मिनट में तोड़ेंगे, मिनट से फिर सेकंड में आ गया तो दो बार साठ का गुणा करेंगे। ठीक है, तो अभीष्ट दिन हमारा क्या आ जाएगा, अभीष्ट दिन क्या आ जाएगा, आठ गुणे साठ गुणे साठ बटे साठ गुणे चौबीस, क्योंकि एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं और एक घंटे में <coughs> साठ मिनट होते हैं। <coughs> ठीक है, इतना कर लिया आपने। ठीक है, तो यहाँ पर समझिए अब इस प्रश्न को कैसे सॉल्व करेंगे। साठ से एक साठ कट कर दीजिए, आठ कम आठ, आठ त्रिक चौबीस, तीन आ गया, तीन से साठ को डिवाइड कीजिए, बीस दिन आएगा। ठीक है, सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। कैसे करेंगे एक बार और रिपीट कर देता हूँ। आठ घंटों में सेकंडों की संख्या, तो आठ गुणे साठ मिनट वाला हो गया और ये सेकंड वाला। <clears throat> जब घंटे से मिनट में आया और मिनट से जब सेकंड में आया। <clears throat> ठीक है, और बटे में कह रहा है कितने मिनटों के बराबर। देखिए दिन में दिया गया है तो दिन में चौबीस घंटे होते हैं और <clears throat> यहाँ पे साठ कर देंगे, क्योंकि क्या होता है थोड़ा <clears throat> गला डिस्टर्ब हो गया है मेरा, <clears throat> बोलते बोलते <clears throat> ये सारी प्रॉब्लम होती हैं और ये हम ही फेस कर सकते हैं दोस्तों। बहुत ही मुश्किल से हमारी क्लास कंप्लीट होती है, वीडियो कंप्लीट होता है, और आप लोग भी इसी तरह मोटिवेट कीजिए ताकि हमें एनर्जी मिले। ठीक है, तो इसका हमारा जब कट करेंगे साठ से साठ, आठ तीन चौबीस, तीन को बीस से डिवाइड कीजिए, बीस दिन आंसर आ जाएगा, दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। साथियों, अर्धव्यास वाले एक गोले की ऊंचाई कितनी होगी? सभी कमेंट कीजिए। अर्धव्यास वाले एक गोले की ऊंचाई कितनी होगी? Two R, R twelve, four R या आर होगी? सभी कमेंट कीजिए। देखिए दोस्तों, आप जानते हैं कि आर अर्धव्यास, देखिए अर्धव्यास दिया गया है, ठीक है, तो आर अर्धव्यास वाले गोले की ऊंचाई कितनी होती है? आर ही होती है। यह हमेशा ध्यान दीजिएगा, आर या सॉरी अर्धव्यास वाले गोले की ऊंचाई कितनी होती है? आर ही होगी, ध्यान दीजिएगा। फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। तीन संख्याओं का औसत सात है तथा पहली दो संख्याओं का औसत चार है, तो तीसरी संख्या क्या होगी? बहुत ही अच्छा प्रश्न दिया गया है, ध्यानपूर्वक समझिए। तीन संख्याओं का औसत सात दिया गया है, ठीक है, तीन संख्याओं का औसत सात दिया गया है, पहली दो संख्याओं का औसत चार दिया गया है, तो तीन संख्याओं का औसत सात मतलब सात गुणे तीन कर लीजिए, और यहाँ पे पहली दो संख्याओं का औसत चार दिया गया है तो इसमें चार गुणे दो कर लीजिए, सात त्रिक इक्कीस आ जाएगा, माइनस चार दूनी आठ, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए समझिए, तीन संख्याओं का औसत सात मतलब सात गुणे तीन, माइनस पहली दो संख्याओं का औसत चार, पहली दो संख्याओं का माइनस कर लेंगे तो हमारी ऑलरेडी निकल आएगी, तो चार गुणे दो कर लेंगे, क्योंकि दो संख्याओं का औसत चार कह रहा है ना, तो दोनों गुणा कर लेंगे तो सात त्रिक इक्कीस माइनस आठ, इक्कीस में से आठ को माइनस करेंगे तो हमारी वैल्यू कितनी आ जाएगी, तेरह आ जाएगी। सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखिए अगला प्रश्न, कोई आदमी धारा के अनुकूल दिशा में पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से धारा के प्रतिकूल दिशा में नौ किलोमीटर प्रति घंटा से नाव चला सकता है, तो शांत जल में नाव की चाल कितनी होगी? बहुत ही अच्छा प्रश्न। देखिए अनुकूल दिशा में चाल बराबर क्या हो, यहाँ पे दिया गया पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा, क्या दिया गया है, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा दिया गया, और धारा के प्रतिकूल में नौ किलोमीटर प्रति घंटा दिया गया है। तब शांत जल में नाव की चाल क्या होगी, पंद्रह प्लस नौ बटे दो, अर्थात पंद्रह प्लस नौ करेंगे कितना आ जाएगा, चौबीस बटे दो, अर्थात बारह किलोमीटर प्रति घंटा। बहुत ही आसान प्रश्न है। क्या करना है, कोई आदमी धारा के अनुकूल दिशा में पंद्रह किलोमीटर की चाल से चलता है और प्रतिकूल में नौ से चल रहा है। प्रतिकूल मतलब धारा के जब विपरीत जाएगा, ठीक है, तो भैया थोड़ा तो स्पीड धीमी होगी, ठीक है, धीमी थोड़ा कैसे आधी हो जाती है। तो अनुकूल दिशा में पंद्रह चल रहा है और विपरीत दिशा में या प्रतिकूल दिशा में नौ, तो दोनों को जोड़कर दो से भाग दे दीजिए, तो पंद्रह नौ कितना होता है, सभी कमेंट कीजिए, पंद्रह नौ चौबीस बटे दो करेंगे बारह आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ शांत जल में हमारा क्या निकल के आ जाएगा, समझ गए होंगे आप लोग, क्या निकल के आ गया हमारा बारह किलोमीटर प्रति घंटा। नहीं समझ में आया तो ये लिखा हुआ है, आसानी से पढ़ लीजिए, समझ लीजिए और फीडबैक कीजिए। चलिए दो प्रश्न पेडागॉजी के कर लेते हैं। निदानात्मक परीक्षण का महत्व है निर्देशन में, शिक्षण में, उपचारात्मक शिक्षण की व्यवस्था में या उपरोक्त सभी। देखिए निदानात्मक परीक्षण की बात कर रहे हैं तो निदानात्मक परीक्षण का जो महत्व होता है निर्देशन में भी होता है, शिक्षण में भी होता है और उपचारात्मक शिक्षण की व्यवस्था करने में भी होता है। अर्थात यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन जो है दिया गया उपरोक्त सभी, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। आधुनिक शिक्षण विधियों का प्रयोग ना किया जाना निम्न में से किसकी एक समस्या है? पाठ्यपुस्तक की, शिक्षण की, विद्यालय की, अभिभावकों की। तो आप जानते हैं कि आधुनिक शिक्षण विधियों का प्रयोग ना किया जाना निम्न में से किसकी एक समस्या बन जाती है, सभी कमेंट कीजिएगा।